ही गाइज वेलकम तो मुस्कान्स किच्छन आज मैं बनाने चारी हूं एक बहुत ही डिफ्रेंट डाइब की एक करी बिल्कुल अचारी स्टाइल में अचारी एक करी तो फिर देर के इस बात की चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए सबसे पहले मैंने हापे एक बॉयल किया ह श्ब्रक्स नतों स्टारी स्टाइब करम है देर्ट में लिए प्रीख देखता है इसके बिल्के सफरीे कर लिया है तो पार बचलिए इसमें यहां पर बिल्का अधाइब की मार्त कराई आय मैंने बत्वार्ट ऑई दॉनी अचारी विरा समibly में एक प्लेट में निकाल लें मसाला रेडी करने के लिए मैंने यहां पर दो टमाटर ग्राइंडर जार में डाला है और साथ में चार पाच लेसुन की कलियां और साथ में एक चमज मस्टर सीट्स और यह जो है यह एक अचार होता है मिर्च का जिसको स्टफ करके बनाया जाता है मैं इसमें जरूर डालती तो इन सब का यहां पर पेस्ट पना लिया है पेस्ट नाय कि स्टागे निएख जिसमें लिए लई मिर्च ठाइल मने हाल् inglés उच्छा का डालके और बनाया नीए थोड़ा सा गर्ममसाला दाल के इसप अच्छे से जिर लेंगे मशालों पजै का रलते एक उसका जिसमें में तो आपके पास पंच फोरन हो तो आप यूज कर सकते हैं मेरे पास पंच फोरन नहीं था तो मैंने ये मेथी, जीरा, तेजपत्ता, कलॉंची और थोड़ा सा मस्टर्ड सीर्स ताल के इसको अच्छे से तड़का लिया है फिर इसमें मैंने तीन से चार प्याज को एकदम बार करना है जब तक कि यह एकदम से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और बहुत ही अच्छे से इसका कलर आ जाए तो यह देखे यहां पर जो प्याज है मेरे बहुत अच्छे से फ्राइ भी हो गई है कुग भी हो गई है और ऑल भी चोड़ दिया है तो इस स्टेश पे जो हमने म अच्छे से मेक्स किया है और इसको जब तक की अच्छे से कोख नहों जाए तब तक हमें इसको ऐसे ओपन करके कोग करना है जब तक कि साइट में ओयल ना आ जाए तो यह देखे, यहाँ पर आपको साइट्स में ओयल दिख रहा होगा, उसके बाद मैंने इसमें पानी आइट कर दिया है, पानी अपने हिसाब से आइट कर सकते हैं, आपको ग्रेवी जैसी चाहिए, जनरली इसकी ग्रेवी बहुत थिक होती है, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा अचारी अचारी एककरी एकडम रेड़ी है, तो चलिए इसे सर्फ कर लेते हैं, आप लोग इसे घर में ज़रू ट्राय करना हो, मुझे कमेंट करके बताना है, कैसा लग बना एक तरीके की आपको कैसी लगी, और अगर आप मेरे चानल पर न्यू हो, तो आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे, और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आती हैं, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे, शेयर कर दीजे, बबाई